StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे होंगे Agnipath scheme को लेकर कई जगह प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है और आज मंडे को bharat Bandh बुलाया गया है कई सारे प्रोटेस्टर्स के द्वारा। ये आप देख सकते हो, railway officials on high alert ahead of proposed Bharat Bandh today. तो इसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर प्रॉब्लम क्या है, सरकार क्या कर सकती है और सरकार ने अनाउंसमेंट क्या क्या किया है अभी लेटेस्ट, वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है आपको कि आज आखिरी डेट है, शाम छह बजे से जो हमारा LIVE Foundation Batch है UPSC का वो स्टार्ट होने वाला है। तो आपके पास ये आखिरी मौका है, अगर आप इस Foundation Batch में Enrol कराना चाहते हैं तो हमारे ऐप और वेबसाइट पर जाइए और जैसा कि आप देख पाओगे ये जो पूरा Batch है इसमें सभी Live Classes कराई जाएंगी और पहला क्लास पॉलिटी से होने वाला है स्टार्ट। तो इसका ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाइए, कोड इस्तेमाल करिएगा अंकित लाइव, क्योंकि इससे आपको जो पूरा प्राइस है वो काफी कम दाम में मिल जाएगा, 18,500 में। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाओगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए, जो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है और गवर्नमेंट रेलवे पुलिस है, दोनों के द्वारा काफी ज्यादा हाई अलर्ट बोला गया है। सभी, सभी जितने भी पुलिस अधिकारी हैं सबको जारी कर दिया गया है, क्योंकि यहां पर बताया जा रहा है कि कई लोगों के द्वारा bharat Bandh बोला गया है ट्वेंटिएथ ऑफ जून को कि इसके खिलाफ यहां पर प्रदर्शन किया जाएगा। और जैसा कि आप देख रहे होंगे कि रेलवे की प्रॉपर्टीज को काफी नुकसान पहुंचाया गया था ये जो पूरा प्रोटेस्ट चल रहा था उसके दौरान, और इसीलिए जो सीनियर ऑफिसर्स हैं उन्होंने अपने इंटरनल कम्युनिकेशन किया है कि यहां पर जितने भी राइटर्स होंगे, जितने भी प्रदर्शनकारी होंगे जो कि तोड़फोड़ करेंगे, उनके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाए। और यहां पर पुलिसमैन को भी निर्देश दे दिया गया है कि जो भी आईपीसी की धारा लगानी है, स्ट्रिंजेंट सेक्शंस लगाने हैं, वो सभी आप लगा सकते हो। इसके अलावा यहां पर पुलिस लोगों को यह भी बोल दिया गया है, अधिकारियों को, कि आप डिजिटल एविडेंस को कलेक्ट करिए, मतलब कि मोबाइल फोन के माध्यम से वीडियो रिकॉर्डिंग करिए, सीसीटीवी के माध्यम से एविडेंस जुटाइए, ताकि जितने भी राइटर्स हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त यहां पर कड़ा कदम लिया जाए। इसके अलावा यह भी बोला जा रहा है कि जितने भी पुलिस अधिकारी हैं उनको प्रोटेक्टिव गियर में रहना पड़ेगा, मतलब पूरी यहां पर रेलवे ने और जितने भी पुलिस लोग हैं उनको यहां पर एक सख्त कार्रवाई करने के लिए बोल दिया गया है। और ज्यादातर अभी अगर आप देखोगे तो 8 राज्यों में ये जो पूरा प्रोटेस्ट है अभी के लिए आपको देखने को मिलेगा, स्पेशली बिहार हो गया, रिसेंटली जो हैदराबाद है वहां पर काफी सारा प्रोटेस्ट देखने को मिला था। तो इस तरह के कुछ राज्यों में आपको देखने को मिलेंगे। और जो ज्यादातर प्रोटेस्ट है वो इसी बात को लेकर है कि कहीं ना कहीं यहां पर जो, जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो कम किया जा रहा है, 46,000 किया जा रहा है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि 46,000 अभी के लिए है, धीरे धीरे कर कर इसको 60,000, 80,000 और 6-7 सालों में 1 लाख से ज़्यादा हर साल Agnipath के माध्यम से रिक्रूट किया जाएगा। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो सरकार ने भी कई कड़े निर्णय लिया है यहां पर, ताकि इस ये जो भी Bharat Bandh बुलाया गया है उसको रोका जा सके। जैसे कि 35 व्हाट्सएप ग्रुप को बैन कर दिया गया है क्योंकि उनके द्वारा फेक न्यूज़ फैलाया जा रहा था। Agnipath scheme को लेकर गलत गलत खबरें चलाई जा रही थी, इसको लेकर इसलिए यहां पर बंद कर दिया गया है। बिहार में करीब 20 डिस्ट्रिक्ट्स में जो इंटरनेट है, इंटरनेट की सुविधाएं हैं उसको स्नैप किया गया है, बंद कर दिया गया है। पंजाब के अंदर जो सिक्योरिटी है काफी ज्यादा टाइट की गई है। और यूपी में अगर आप देखिए तो जो ग्रेटर नोएडा है, गौतम बुद्ध नगर पुलिस, उनके द्वारा सेक्शन 144 लगा दिया गया है, 4 या उससे ज्यादा लोग एक साथ एकत्रित नहीं हो सकते। और इनफैक्ट मैं आपको बताऊं जो यमुना एक्सप्रेसवे है वहां पर एक टोल प्लाजा है, जेवर टोल प्लाजा, वहां पर करीब 225 लोगों को बुक किया गया है, 15 लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है। और स्पेशली रेलवे की तरफ से अगर आप कदम देखोगे तो करीब 7 ट्रेनों को जो कि बिहार और वेस्ट बंगाल से ओरिजिनेट होती हैं उनको बैन, उनको बंद कर दिया गया है अभी के लिए। 10 ट्रेनों को तो रीस्केड्यूल कर दिया गया है। झारखंड के अंदर यहां पर जो स्कूल्स हैं उनको कंप्लीटली क्लोज कर दिया गया है। तो बहुत सारे आपको यहां पर कदम देखने को मिलेंगे ताकि ये जो Bharat Bandh का अनाउंसमेंट किया गया है कई सारे प्रोटेस्टर्स के द्वारा सोशल मीडिया वगैरह पर, ताकि इसको रोका जा सके। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कि मिलिट्री ने वार्न किया है क्लियर तरीके से कि अगर आप किसी भी प्रोटेस्ट में शामिल होते हो तो यह आपके लिए शायद अच्छा नहीं होगा। स्पेशली आपको याद होगा जो सीडीएस की पोस्ट है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, उसके लिए यहां पर अलग से डिपार्टमेंट बनाया गया था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर, जिसको कहा जाता है डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स। उसी के अंदर यहां पर एक एडिशनल सेक्रेटरी हैं जिनका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी। उन्होंने यहां पर कहा कि जो भी असामाजिक तत्व हैं समाज के अंदर, कोचिंग सेंटर हो गए कई सारे जो कि यूथ को प्रिपेयर कर रहे हैं मिलिट्री रिक्रूटमेंट के लिए, उनके ऊपर काफी हद तक ये ब्लेम जाता है। साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि यहां पर जो 75% अग्निवीर्स हैं जो कि 4 साल के बाद रिलीज हो जाएंगे वहां से और सिर्फ 25% ही आगे जाएंगे, तो उन 75% के लिए सरकार ऑलरेडी बहुत कुछ कर रही है। जैसे कि 10% हमने रिजर्वेशन दिया है सीएपीएफ के अंदर, आ, आ, इसके अलावा 16 डिफेंस पीएसयूज हो गया, वहां पर रिजर्वेशन की बात कही गई है। तो ये सारी चीजें ऐसा नहीं है कि हमने पहले सोचा नहीं था, यहां पर ऑलरेडी ये सारी चीजें एडवांस में चल रही थी, इसका अनाउंसमेंट जस्ट उसके बाद किया गया। इसके अलावा यहां पर उन्होंने क्लियर इंडिकेशन दे दिया है कि जो indian army का फाउंडेशन है वो डिसिप्लिन पर बेस्ड है। यहां पर किसी भी प्रकार का वैंडलिज्म, किसी भी प्रकार का अगर तोड़फोड़ जो है वो इसके अंदर नहीं आता है। और हर एक इंडिविजुअल को जब वो आर्मी ज्वाइन करेगा तो एक रिटर्न प्लेज देना होगा कि उसने किसी भी प्रकार के प्रोटेस्ट में शामिल नहीं हुआ था। अगर यहां पर पाया गया वीडियो या फिर किसी भी एविडेंस के माध्यम से कि अगर वो प्रोटेस्ट के अंदर शामिल था, तोड़फोड़ कर रहा था, तो यहां पर उसको आर्मी में शामिल नहीं करने दिया जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी यहां पर पुलिस वेरिफिकेशन होता है जब भी वो आर्मी में ज्वाइन करता है, और ये सारी चीजें की जाएंगी। और आगे चलकर अगर आप पता चला कि आप इसमें शामिल थे तो आप आर्मी अगेन ज्वाइन नहीं कर पाओगे। तो एक क्लियर तरीके से वार्निंग यहां पर दे दी गई थी। इसके अलावा लेटेस्ट खबर यहां पर यह भी आई कि सबसे पहले जो अग्निवीर हैं वो नेवी के अंदर रिक्रूट किए जाएंगे। देखो टोटल 46,000 अग्निवीर रिक्रूट होंगे और 46,000 में से 40,000 आर्मी में और 3,000 नेवी और 3,000 एयरफोर्स के अंदर। तो सबसे पहला जो रिक्रूटमेंट है वो नेवी के अंदर होने वाला है और नेवी में सबसे खास बात यह है कि पहली बार वुमेन को भी शामिल किया जा रहा है। तो वुमेन सेलर्स जो हैं पहली बार रिक्रूट की जाएंगी और इसलिए आगे चलकर उनको जो वॉरशिप वगैरह होता है उन पर भी डिप्लॉय किया जा सकता है। और बताया जा रहा है कि यहाँ पर ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर से ऑलरेडी उनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी उड़ीसा के अंदर जो आईएनएस चिल्का है वहां पर। ट्वेंटी फिफ्थ जून तक नेवी जो है वो एडवर्टीजमेंट का जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो जारी कर देगी। मतलब नेवी एक प्रकार से जेंडर न्यूट्रल की बात यहां पर कर रही है। जहां तक आर्मी की बात है, देखिए आर्मी जो है फर्स्ट जुलाई को नोटिफिकेशन जारी करेगी और इसको दो बैच में रिक्रूट किया जाएगा। जो अलग अलग रैलीज होंगी पूरे देश भर में भर में तिरासी रैलीज होंगी और पच्चीस हज़ार लोगों को दिसंबर में रिक्रूट होगा और पंद्रह हज़ार लोगों को फरवरी में, ऐसा बताया जा रहा है। आई मीन रिक्रूटमेंट पहले हो जाएगा, लेकिन जो उनकी ट्रेनिंग है पच्चीस हज़ार की ट्रेनिंग दिसंबर और पंद्रह हज़ार की ट्रेनिंग फरवरी से स्टार्ट होने वाली है। तो इस तरह से पूरा प्रोसेस चलेगा। लेकिन यहां पर सबसे बड़ा प्रश्न यह है कि सरकार इसको बेटर बनाने के लिए और क्या कर सकती है। मतलब कि यहां पर कई सारी चीज़ें आप सुन लिए होंगे, एडवांटेजेस क्या हैं, डिसएडवांटेजेस क्या हैं, लेकिन यहां पर जो एक्सपर्ट्स हैं, जो आर्मी के ऑफिसर्स हैं, पहले जो एक्स सर्विसमैन हैं, उन्होंने इसको लेकर क्या कहा है। देखो सबसे पहला यहां पर एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि सरकार को अच्छे से कम्युनिकेट करना चाहिए। अगर आप स्टार्टिंग में देखोगे यहां पर सरकार ने कोई बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं निकाला, अचानक से यहां पर सबको स्कीम को अनाउंस किया गया था और एक प्रकार से वैक्यूम जो क्रिएट हुआ उसकी वजह से बहुत सारे थियरीज आने लग गए, जैसे कि जो हमारा आर्मी है वो वीक हो जाएगा, जो अग्निवीर चार साल के बाद निकल कर आएंगे वो सोशल थ्रेट बन जाएंगे। इस तरह का यहाँ पर जो जो थियरीज हैं वो बार बार सामने लाई जा रही थी। और यहाँ पर जो मेन फोकस ये बना दिया गया अग्निवीर स्कीम लाने के लिए कि ये पेंशन को रिड्यूस कर देगा। तो ये जो फोकस हुआ ना स्टार्टिंग में, वो कहीं ना कहीं बैकफायर कर गया। देखो पेंशन को रिड्यूस करना ये बात सही है, क्योंकि आज के डेट में अगर आप देखो जितनी सैलरीज जाती हैं रेगुलर आदमी को, उससे ज्यादा यहां पर अब पेंशन में जाने लग गया है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा खर्चा बढ़ने से जो मॉडर्नाइजेशन है उसके ऊपर इंपैक्ट आ रहा है। तो वो सारी चीजें सही हैं, लेकिन एक्सपर्ट का ये मानना है कि जो यूएसपी होनी चाहिए Agnipath की, वो ऐसा नहीं है कि पेंशन को रिड्यूस करना है, उसकी यूएसपी ये होनी चाहिए कि हम अपने आर्म्ड फोर्सेस को बेटर बनाना चाहते हैं, यंग बनाना चाहते हैं, ये सारा फोकस होना चाहिए था। तो सरकार को कम्युनिकेशन वाले पार्ट पर काफी मेहनत करना पड़ेगा। फिर दूसरा यहां पर जो सजेशन दिया जा रहा है एक्सपर्ट्स के द्वारा वो ये है कि दो हज़ार उन्नीस और बीस वाले जो एस्पिरेंट्स हैं, जो कि जो नॉर्मल तरीका होता है ना, आपको पता है आज के डेट में जो नॉर्मल तरीका जो रैलीज वगैरह कंडक्ट कराई जाती हैं आर्मी के द्वारा, उसके माध्यम से 17 इयर्स के लिए रिक्रूट किया जाता है। तो हुआ क्या कि दो हज़ार उन्नीस बीस वाले जो जो आपके एडवर्टीजमेंट लाए गए थे आर्मी के द्वारा, तो उसके लिए बहुत सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, लेकिन हुआ क्या कि कोविड के चलते यहाँ पर वो बंद हो गया, स्टॉप हो गया। तो कई सारे पार्टिसिपेंट जो हैं, जो जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रहा था वो अलग अलग स्टेज पर आकर रुक गया है। तो अभी क्या हुआ कि अचानक से सरकार ने ये जो Agnipath वाला स्कीम लाए, सरकार ने कह दिया कि पहले वाला जो प्रोसेस है उसको हम कंप्लीटली रोक रहे हैं, खत्म कर रहे हैं। तो इसकी वजह से भी बताया जा रहा है कि काफ़ी ज़्यादा बैकफायर किया। एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि सरकार को ये जो दो साल का रिलैक्सेशन दिया है वो तो ठीक है, लेकिन सरकार को मेन चीज़ ये करनी चाहिए कि जो रेगुलर प्रोसेस चल रहा था दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के लिए, वो साथ ही साथ कंडक्ट करना चाहिए था। जो सत्रह साल का रिक्रूटमेंट होता है एक बार के लिए कर देना चाहिए, और जितने भी नए एडवर्टीजमेंट है उनके उनके लिए सरकार Agnipath जो है कंप्लीटली ले आती, तो ये उतना ज़्यादा शायद बैकफायर नहीं करता। तो ये एक बहुत बड़ा मिसस्टेप था और सरकार को कहीं ना कहीं इसके अंदर करेक्शन करना चाहिए, ये एक्सपर्ट्स का कहना है। नेक्स्ट यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि जो 25% रिटेन किए जाएंगे चार साल के बाद, जो 25% अग्निवीर्स को रिटेन किया जाएगा वो किस क्राइटेरिया के बेसिस पर होगा। एग्जैक्टली जो जो क्राइटेरिया है, जो मेथड है, उसको सरकार को अच्छे से बताना चाहिए, ऐसा यहां पर कहना है, क्योंकि उससे होगा क्या कि एक ट्रस्ट जो है सरकार के साथ वो यहां पर बैठ जाएगा और ये काफी अच्छी चीज होगी। तो ये कुछ सजेशन दिया गया है। फाइनली कंक्लूजन में देखो, यहां पर कुछ लोगों का ये भी कहना था कि जो चार साल के लिए रिक्रूट हो रहे हैं वो शायद हमारे आर्म्ड फोर्सेज के लिए शायद फिट ना होंगे, आ, मतलब चार साल कम होता है, उनको ट्रेनिंग नहीं मिलती है। तो यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स हैं वही कह रहे हैं कि देखिए 1977 के पहले अगर आप देखोगे तो हमारे आर्मी के अंदर सेवन ईयर्स के लिए ही यहाँ पर रिक्रूट किए जाते थे पहले, क्या आपको पता है? वो तो बाद में 1977 के बाद 17 ईयर्स में यहाँ पर चेंज कर दिया गया। तो आप सोच के देखिए, भारत ने जितने भी वॉर लड़े हैं ज़्यादातर, जैसे 1971 वाला हो गया बांग्लादेश के साथ, 1965 वाला अगेन पाकिस्तान के साथ, जितने भी ज़्यादातर वॉर अगर आप देखोगे तो वो हमने इसके पहले ही लड़ा था। वो तो 1998-99 में जो आपका कारगिल है वो हुआ था, लेकिन 1977 के पहले उस समय तो सिर्फ सेवन ईयर्स का ही सर्विस होता था। उसके बावजूद भी हमारे सोल्जर्स काफ़ी अच्छे से फाइट करते थे। तो ये कहना कहीं ना कहीं जो क्रिटिसिज्म है कि चार साल के अगर वो आएंगे तो हमारी आर्मी वीक होगी, तो ये पूरी तरह से गलत है, ऐसा बताया जा रहा है। बाकी जो सजेशंस वगैरह मैंने आपको बताया वो कहीं ना कहीं सरकार को देखना चाहिए, ताकि ये जो सुनवाई है पूरे प्रोटेस्टर्स की वो अच्छे से हो सके और जल्द से जल्द ये सारी चीज़ें समाप्त हों और कहीं ना कहीं एक सहमति बन जाए सरकार और प्रोटेस्टर्स के बीच में। देखते हैं आगे क्या होता है, बट I hope कि जो पूरा मुद्दा था अभी आपको समझ में आया होगा। जाने से पहले, क्योंकि हम डिफेंस की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो कि व्हाट इज़ संधायक, जो कि इंडियन नेवी के लिए लॉन्च किया गया था, संधायक ये क्या है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी कर रहे हैं, use this code Ankit live. आज आखिरी डेट है, सिक्स PM से क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। बहुत ही अच्छा मौका है आपके पास लाइव कोर्स ज्वाइन करने का, इसका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाइए। Thank you so much. I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।